इंडिया के इंपेक्ट क्या रहे ओके ग्लोबलाजेशन के जैसे कि MNC यहां पर आने लगी अगर हम देखते हैं तो एक तरह से पॉजिटिव इंपेक्ट रहा क्यों क्यों कि पहले हमारे पास च्वैस नहीं थी प्रोडक्ट्स में इतनी लेकिन जब से MNC आई है आप एक अगर आपने रिस्ट वह ची लेने हैं आपके पास एक से एक ब्रेंड की आपको फोरंड ब्रेंड की अवेलेबल हो जाएंगी सो ग्रेटर चोईस आगे इंप्रूड क्वालिटी क्योंकि जो यहाँ पर लोकल कंप्पनी थी वो भी क्या करने लगी कॉंपिटिशन के चलते अपनी मतलब जो प्रोड़क्ट की क्वालिटी को बहुत ज़दा इंप्रूव करने लगी कि पाइट ताकि उनका प्रोड़क्ट भी क्या हो सेल आउटो ओके लोवर प्राइज प्राइज क्या हो गया जितना कॉंपिटिशन होगा प्राइज क्या रहेगा कम रहेगा आप जो इन लोगों के पास ये नॉर्मल प्रोड़क्ट्स नहीं भी होते थे वो लोग क्या करने लगे उनको लेना जिसे चाइना से चाइना चाइनीज मोबाइल आए थे बहुत टाइम पहले उनके रेट बहुत कम थे तो जो लोग फोन अफोर्ड भी नहीं कर पाते थे वो लोग भी क्या करने लगे फोन लेने लगे एक तरह से ठीक है तो एक तरह अल् एक फोरन का पैसा हमारी कंट्री में आ रहा है एंप्俩 मिलती है और सब जो जो लॉकल कंपनी浏या सप्लाइ्र nous szczegól के सब्सक्राइद का जैसे के एक पैंट की Sn Lynchn here और एक एक अच्छ तो व至आ करने लगी अपने रो मिटियल को यहां से एमन्सी में सप्लाइगे मतलब obvious है कि rate वो ज्यादा ही देगी उनको अब उनको यहां ही कि कोई local company होती वो इतना rate नहीं देपाती जितना की वो MNC देदेगी तो एक तरह से jobs हो गई इंप्लाइमेंट नेक्स टेक्नोलिजी अब foreign country foreign companies आ रही है अपने साथ new technology लेकी आ रही है तो वो हमारे point of view से भी अच्छा है कि भई जो यहां की local companies हैं उनको उन टेक्नोलिजी को जानने का मुका मिल रहा है expansion of market market बहुत वाइड हो गया है बढ़ गया है local companies get chance to collaborate with MNC अब उनक को बताया था पहले भी की भी partnership कर लेती है MNC local companies के साथ अब local माली जी के कंपनी आई है बाहर से उसकी 1000 क्रोड की investment है और किसी company के साथ उसने collaborate कर लिया तो उस company के पास तो एकदम से 1000 क्रोड रुपीस की investment उस company में भी तो होगी ना तो उनको भी chance मिल गया collaborate with MNC उनके development की chances भी हो जादा बढ़के globalization has enabled same larger Indian companies to emerge as multinational themselves मतलब जब globalization open हुआ है तो हमारी companies को भी मुखा मिला कुछ other companies को में जाकर मतलब अपना मतलब अपने product को महापस sale करने का company setup करने का like Tata Motors होगी Infosys होगी यह multinational हमारे यहां की इंडिया की company foreign countries में भी है बट कल थोड़ा सा debate था कि developed country को ज्यादा force नहीं करता है WTO कि वो multinational company को अपनी country में आने दे ज्यादा वो किसको force करता है trade barriers हट आने के लिए developing countries को लेकिन फिर भी countries की awareness के चलते अब यह चीज़ थोड़ा थोड़ा शुरू हो गई है next is companies producing service got an opportunity to export their services to developed countries अब क्या होए हमारे हापा जैसे किसी भी developing country को अपनी जो services है वो developed country को supply करने का export करने का एक तरह से chance मिल गया जैसे कि for example एक developed country है ठीक है उसने अपनी data entry करवानी है अब वहाँ पर उनको यह data entry बहुत costly पड़ रही है क्योंकि जो वहाँ के employees है वो ज्यादा salary की demand करते हैं तो अब वहीं के वहीं online यह काम call center के त्रू कहां से करवा रही है इंडिया के त्रू ग्रू ग्राम में है IBM country है sorry IBM company है call center ही है तो वो यह अब data entry कहां से हो रही है इंडिया से हो रही है ठीक है अब US के company का काम क्या था कि उसने अपना data entry करवाने थी अब वहाँ वालों को कोई मतलब नहीं है कि वो data entry मतलब वो US उसी company के employee कर रही है या फिर इंडिया के कर रही है अब US company को क्या हुआ कि कम salary पर उनकी data entry हो गई ओके और यहाँ पर क्या हुआ कि यह जो services हैं इंडिया के comparison में जो developed countries की जो companies हैं वो ज्यादा salary ओफर करती हैं तो एक तरह से हमें अपनी services developed country में export करने का मौका मिला है किन काम होगे लिए data entry हो गया accounting हो गया administration task हो गया etc अब कुछ देखते हैं drawback of globalization अब यह जितना भी system हुआ ठीक है जिन्होंने collaborate कर लिया लोकल companies ने MNC के साथ वो ठीक है लेकिन बाकी भी तो companies थी उनका क्या होगा जो यहां पर भी बड़ी-बड़ी companies थी obvious है बड़ी-बड़ी companies के साथ ही collaborate करेगी लेकिन जो small जो companies थी उनको ज्यादा benefit नहीं हो पाया नहीं यह globalization से poverty की problem solve हो पाई क्योंकि जो rich थे वो और rich होते चले गए ठीक है fail to solve the problem of poverty only rich and educated class has benefited from globalization workers jobs are not longer secure workers बहुत मिल रहे हैं तो MNCs में काम करने के लिए तो एक तरह से workers को अपनी job की security नहीं रही create challenge create challenges to small producer बताया है कि जो local जो छोटे छोटे चोटे producer थे उनके लिए challenges सामने आ गए तो मैं इनके very short के one to five questions जो है send करूंगी वीडियो के साथ जब इसकी send करूंगी तो आप लोग वह अच्छे से revise कर लेना I hope आपने very short question जो है revise कर लिए होंगे और कल new topic देखते हैं till then bye